हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और अब हम अपने नेक्स्ट चैप्टर पे पहुंच गए हैं जो है sales lead follow up. Pharma follow up भी उतना ही मायने रखता है जितना कि Lead Generation करता है, क्योंकि ये आपकी कन्वर्जन रेशो पे काफ़ी इफेक्ट डाल सकता है। इस वीडियो में हम कवर करेंगे follow-up कैसे किया जाए, कितनी तरह के प्रोस्पेक्ट होते हैं और कैसे उनको differentiate किया जा सकता है। पिछले चैप्टर में हमने कवर किया था कि कैसे डिफरेंट वे से हम लीड को जनरेट कर सकते हैं, कैसे हम प्रोस्पेक्ट की कॉन्टैक्ट डिटेल हासिल कर सकते हैं, कैसे हम promote और advertise कर सकते हैं अपने pharmaceutical company को फ्रेंचाइजी क्वेरीज को जनरेट करने के लिए। इस वीडियो में हम उन क्वेरीज को follow-up करने के बारे में थोड़ा सा जानेंगे। हमें रेगुलर follow-up करना बड़ा ज़रूरी है, टाइमली, लेकिन हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमें spam नहीं करना है, दूसरों को इरिटेट नहीं करना है कोई ज़्यादा follow-up से, क्योंकि वो हमारी कंपनी के लिए नेगेटिव भी साबित हो सकता है। हम उनको टाइमली रिमाइंडर्स मेल डाल सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। उसी के बारे में हम जानेंगे कि कैसे हम follow-up कर सकते हैं। पहले जानते हैं कि कैसे हम follow-up कर सकते हैं। ज़रूरी है जो भी आप लीड, लीड्स आपको रिसीव करते हैं, जैसे जैसे आप रिसीव करते रहेंगे उनकी लिस्ट बनाते रहे कंप्लीट डिटेल के साथ। जो लिस्ट आप बना रहे हैं उसमें उसका जो पर्सन का नाम, उसके फर्म का नाम, कॉन्टैक्ट पर्सन की डिटेल, उसकी कॉन्टैक्ट डिटेल, एड्रेस डिटेल अगर आपके पास है, उसका फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी, और आपने कब कब उसका follow-up लिया है, कब क्वेरी आपके पास आई है, वो डेट भी आप मेंशन कर सकते हैं। रेगुलर बेसिस पे आपको ध्यान रखना है कि जो नई क्वेरीज आपके पास आती रहे वो इसको आप इसमें ऐड करते रहो, और जो आपकी मेच्योर होती रहे, जो कन्वर्ट होती रहे फ्रेंचाइजी में, या जो अनइंटरेस्टेड बंदे हैं उनको हटाते रहो। आप क्या कर सकते हो कि जो आपकी मैच्योर हो जाए या जो और आप कॉन्टैक्ट डिटेल फ्यूचर के लिए सेव कर सकते हो, लेकिन जो ये डिटेल है, जो ये लिस्ट है, ये आपकी बिल्कुल अप टू डेट होनी चाहिए। जैसे ही आपको क्वेरी मिलती है, आपको Lead जनरेट होती है आपकी, आपको थोड़े टाइम में ही उससे कॉन्टैक्ट कर लेना चाहिए और उसका पर्पज़, उसको मेल किस रिगार्डिंग उसने डाली है वो आप पहले जानने की कोशिश करिए कि उसने फ्रेंचाइजी के लिए डाली भी है या नहीं डाली है। अगर फ्रेंचाइजी के लिए डाली है, आपका वो एरिया खाली है, तो आप उसको सारी डिटेल भेज सकते हो, अपनी टर्म एंड कंडीशन भेज सकते हो और फिर follow-up ले सकते हो। जब आप डिटेल डाल देते हैं तो उसके बाद आपको कंफर्म करना ज़रूरी है कि जो सामने वाला पर्सन है उसको वो डिटेल मिली है या नहीं मिली है। जो आपका प्रोस्पेक्ट है वो क्या आपको रिस्पॉन्स देता है या टाइम पीरियड देता है आपको फाइनलाइज का, उसके हिसाब से आप उसको रिमाइंडर कार्ड डाल सकते हो, मेल कर सकते हो या मैसेज कर सकते हो। इंटरेस्ट नहीं दिखाता, कोई रिस्पॉन्ड नहीं करता, तो आप उसको एक या दो रिमाइंडर कार्ड वीक के अंतराल पे या जितना भी आपको लगता है कि सही है उसके हिसाब से कर सकते हो। अगर वो कोई रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहा है तो आपको ज़्यादा टाइम उस पर ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी नई क्वेरीज पे ध्यान दे सकते हो। अब डिस्कस करते हैं कि कितने तरह से हम प्रोस्पेक्ट को बांट सकते हैं, depend on time of period की उनको कितना follow-up लेना पड़ता है, कितनी देर में वो कन्वर्जन हो सकते हैं। और आपको थोड़ा सा प्रोस्पेक्ट के बारे में अंडरस्टैंड करने के लिए ये जानना ज़रूरी है। जनरली हमने उसको चार डिवाइडेड पार्ट्स में डिवाइड किया है। एक पहला जो है वो है प्रोस्पेक्ट हैविंग इमीडिएट रिक्वायरमेंट्स, दूसरा है उसको रिक्वायरमेंट है परंतु इमीडिएट नहीं है, तीसरे में हमने शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड पर्सन को रखा है, और फोर्थ वन में जो लोग केवल कंपैरिजन के लिए या टाइम पास के लिए क्वेरी डालते हैं। पहले डिस्कस करते हैं प्रोस्पेक्ट हैविंग इमीडिएट रिक्वायरमेंट। कुछ पर्सनस को क्या होता है कि उनको इमीडिएट बेसिस पे रिक्वायरमेंट होती है। हो सकता है कि उनका जो करंट कंपनी जो उनके पास चल रही है उनके साथ कोई डिस्प्यूट हो चुका हो, या कोई नया प्रोडक्ट उनको अर्जेंट बेसिस पे चाहिए जिसकी उसको उनको काफ़ी रिक्वायरमेंट है लेकिन उनके करंट वेंडर्स के पास वो नहीं है। तो क्या होता है कि ये जो क्वेरीज होती है वो काफ़ी जल्दी में आपको फाइनलाइज कर लेंगे, क्योंकि वो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता है। अगर वो प्रोडक्ट जो आपके पास है और उनको चाहिए और भी कहीं उनकी नीड हो के हिसाब से अगर उनको जल्दी ही वो चाहिए तो वो विद इन पंद्रह फिफ्टीन डेज के अंदर वो आपको फाइनलाइज कर लेगी। तो ये ध्यान रखना है कि उनके साथ रेगुलर कॉन्टैक्ट में रहना है। दूसरे नंबर पे हमको हमने रखा है कि उनको रिक्वायरमेंट तो है लेकिन अभी इमीडिएट नहीं है। इसमें जनरली वो पर्सन होते हैं या तो वो न्यू कमर्स होते हैं, अभी अभी वो फ्रेंचाइजी शुरू करना चाहते हैं। कि एग्जिस्टिंग फ्रेंचाइजी होती हैं जो एक्सपेंशन देख रही होती है, उनको इमीडिएट रिक्वायरमेंट तो नहीं होती लेकिन वो एक्सपेंड करना चाहते हैं अपने बिजनेस को, तो वो थोड़ा सा टाइम लेती है, तीन महीने का, चार महीने का, छः महीने का। तो वो आपके साथ नहीं, दूसरों के साथ भी इमीडिएट फाइनल नहीं करेगी, तो वो थोड़ा सा टाइम लेते हैं। वो कंफ्यूज रहते हैं कि उनको ये कंपनी चाहिए या वो कंपनी चाहिए, या अभी शुरू करना चाहिए या नहीं तो शुरू करना चाहिए। तो कुछ थोड़े टाइम के बाद शुरू कर, कुछ नहीं भी करते, कुछ अपना प्लान भी त्याग देते हैं। तो उनको हमने इस कैटेगरी में रखा है कि उनको रिक्वायरमेंट तो है लेकिन इमीडिएट नहीं है, फ्यूचर में वो कभी भी कर सकते हैं, दो साल बाद, तीन साल बाद, कोई फिक्स नहीं होता। थर्ड नंबर पे हमने रखा है शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड क्वेरीज को। काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड क्वेरीज में और जिनको इमीडिएट रिक्वायरमेंट होती है जो हमने फर्स्ट टाइप में रखा है, उन दोनों के बीच में differentiate करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि जो शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड होते हैं वो भी अपना पहला ऑर्डर विद इन फिफ्टीन डेज के अंदर ही प्लेस कर देते हैं, लेकिन उनका कभी भी सेकंड ऑर्डर नहीं आता। जिनको इमीडिएट रिक्वायरमेंट आता है उनका रेगुलर बिजनेस आपके साथ चलता है। शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड क्वेरीज में कौन से पर्सन होते हैं? जनरली क्या होते हैं कि कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स या सेल्स प्रोफेशनल दूसरे फ्रेंचाइजी पर्सनस को जब काम करते हुए देखते हैं, उनको लगता है कि ये अच्छा बिजनेस कर रहा है, तो वो थोड़ा सा उस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं और इमीडिएटली क्वेरी डालते हैं कंपनियों को और जल्दी जल्दी फाइनल। कुछ पर्सन इमीडिएटली ऑर्डर भी डाल देते हैं, लेकिन कुछ पर्सन के साथ क्या होता है कि थोड़े टाइम बाद वो भूल जाते हैं कि उन्होंने किसी को क्वेरी डाली थी या नहीं डाली थी। तो हो सकता है कि फ्यूचर में कभी उनको दोबारा रिमाइंड आए, कभी नहीं आए। तो इस तरह की जो क्वेरीज होती है उनको हमने शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड क्वेरीज में रखे। तो इसीलिए हम कहते हैं कि आप एक लिमिट तक follow-up करिए। जब आपको सामने वाला बंदा कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा होता है तो आपको उसको छोड़ने में ही भलाई है। आप नई क्वेरीज की तरफ मूव करेंगे तो ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा। बहुत सारी क्वेरीज आपके पास उन पर्सनस की भी आएंगी जो या तो कंपैरिजन के लिए आपको डाल देंगे किसी कंपनी का काम, तो सोचते हैं कि चलो अभी और कंपनीज के क्या रेट चल रहे हैं तो मैं क्वेरी डाल देता हूँ। कुछ ऐसे पर्सन के लिए आएंगे कि घूमते घूमते आपकी वेबसाइट पे आ गए, आपकी कंपनी प्रोफाइल पे आ गए, वहाँ पे अपनी इंफॉर्मेशन डाल के उन्होंने आपको इंफॉर्मेशन, तो आपको ये समझना ज़रूरी है कि क्या डिफरेंस होगा, तो फिर आप ज़्यादा ईजिली उनको follow-up कर पाएंगे और अपने टाइम को भी आप बचा पाएंगे। तरफ की क्वेरीज में से ये समझ पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, नए पर्सन भी बहुत और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है कि कौन सी क्वेरी जेन्युइन है, कौन सी नहीं है, कौन टाइम पास के लिए आया है, किसी को इमीडिएट क्वेरीज है, कोई कौन सी शॉर्ट टर्म मोटिवेटेड पर्सन है। तो हम आपको यही रिकमेंड करेंगे कि आप हर क्वेरी पे अपना परसेंट लीजिए, अच्छा follow-up लीजिए, लेकिन ओवर follow-up मत लीजिए, स्पैमिंग मत करिए, किसी को ज़्यादा परेशान मत करिए कि आप डेली उनको कॉल कर रहे हैं, क्योंकि franchisee marketing long term game होती है। कोई भी पर्सन इमीडिएटली आपको कभी भी कंफर्म, कभी भी फाइनलाइज करेगा ही नहीं। तो आप वन वीक में, टेन डेज में, फाइव डेज में जो आपको लगता है कि थोड़ा सा ठीक है कि सामने वाले बंदे आपसे इरिटेट नहीं हो रहा है, तो उसके हिसाब से आप follow-up लेंगे। तो टाइम के साथ आप थोड़ा सा ये भी सीख जाएंगे कि किन पर्सन्स को पहली बार कॉल करके दूसरी बार कॉल नहीं करना है, तो वो टाइमली आपको टाइम लगेगा सीखने में। तो आप अपना हंड्रेड परसेंट देंगे तो डेफिनेटली सी बात है कि आप फ्रेंचाइजी मार्केटिंग में फाइनलाइज कर पाएंगे पार्टीज को। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.